नमस्कार दोस्तो मैं राकेश्वपाद्या आज फिरस एक बार आपके साथ हूँ एक नए वीडियो के साथ आज मैं बात करने जा रहा हूँ आपके मोटो जीफोर प्लस कि जो कुछ प्रॉब्लम्स हैं कुछ इस्यू हैं उनके बारे में जैसे ओवर हीटिंग बैटरी जल्दी खर्च होना गेम क्रेश होना और चार्जिंग प्रॉब्लम्स तो आईए हम बात करते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं जो बैटरी जल्दी खाता है जो बैटरी आपके जल्दी वीक होती है उसके लिए आप क्या करें देखिए उसके लि सबसे मैं जाता हूँ लोकेशन में इसके बाद में देखिए मोड में जाता है पहला मोड है आपका हाई एकुरेशी इसमें सबसे ज्यादा बैटरी खर्च होती है नीचे है आपकी बैटरी सेविंग देखिए पहले का मतलब है यूज जीपीएस वाइफाई ब्लुटूथ औ आप इसको सब्सक्राइब कर सकते हो और भी है आपके यूज जीपीएस डिटर्माइन लोकेशन इसको कर सकते है तो इससे आपकी बैटरी कम खर्च होगी दूसरा है आपका बैक चलके आप जो है यहां से लोकेशन आफ कर सकते हैं तो भी इससे आपकी बैटरी कम खर्च हो इसको आप यहां से भी बंद कर सकते हैं लोकेशन को तो ये तो होई बैट्री की बात अब आए कम बात करते हैं इसके ऐसके जी एक हीटिंग प्रॉब्लमें आपने देखा हो अक्षर कैमड़े में प्रॉब्लम होती है तो आईए हम इसका camera on करते हैं सबसे पहले इसका front camera on करते हैं देखिए मैं ने आई ये front camera पर अब देखिए मल लिजिए मैं right hand पर एक इस पर click करता हूं तो नीचे से थर्ड वाला option आता है slow motion इस पर मैं click करूंगा तो देखिए इसकी picture quality change हो गई यहां पर अब मैं इसको एक तरह से back camera की तरह भी use कर सकता हूं देखिए यह मैंने on किया back camera यह देखिए इसमें आपकी battery कम खर्च होगी आपकी processor कम खर्च होगा जिससे आपकी battery saving भी होगी और यह problem आपकी heating की नहीं होगी camera इससे बिल्कुल भी गर्म नहीं होगा लेकिन इसमें एक बात है कि इसकी video quality अच्छी नहीं आएगी तो आप इसको use कर सकते हो अब हम बात करते हैं battery saving के एक और futures के बारे में आप देखिए brightness कम कर सकते हैं इसके लिए यह तो जनली सबको पताई होगा यह देखिए यहां से आप brightness कम कर सकते हैं दूसरी बात है कि आप developer option में जा सकते हैं setting में जाईए और सबसे नीचे जाईए आपका about phone सबसे नीचे होता है यहां देखिए यहां पर यह आप बुल्ड नंबर पर चार-पांस बार क्लिक करेंगे तो यह आपको developer option पर ले जाएगा आप बैक आईए सबसे नीचे आजाएगा आपका नीचे से थर्ड डिवलपर option यहां पर आईए आप इसमें आपको सर्च करना है background process limit यह देखिए यह है standard limit इसमें सबसे ज़्यादा बैटरी खर्च होती है दूसरा है आपका maximum one process, two process, three process आप three process कर सकते हो जो background में आपकी चलेगी या आप चाहो तो no background process यह भी कर सकते हो तो इससे आपकी battery और चलेगी मैंने माल लेजिए इसमें एक कर दिया या तीन कर देखिए हमें यहाँ पे अब मैं वापस आता हूँ तो इससे भी आपकी battery बचेगी देखिए एक problem होती है आपकी game hanging की problem जब आप game खेलते हो तो आपका hanging भी हो सकता है और सबसे बड़ी problem होती ही heating problem तो उसके लिए आप क्या करें कि बीच बीच में थोड़े से अपने phone को rest देदें उसको use ना करें तो इससे आपकी heating problem नहीं होगी कभी कभी क्या होता है कि आप कोई भी video game download करते हो और वो crash हो जाता है या खेलते खेलते वो crash हो जाता है तो इससे आपका वो नहीं आता इसके लिए क्या करेंगे कि आप phone को आप volume की और power की एक साथ दबाएं दबाने के बाद थोड़े देर आप दबाएंगे दबाएंगे तो आपका ये phone जो है recovery mode में start होगा वहां से आप अपने इसकी recovery कर सकते हो दूसरी चीज है एक problem आती है आपकी इसमें battery charging में कभी कभी तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि जब आप charge करें तो ये आप location off कर सकते हैं brightness कम कर सकते हैं चार्ज करते समय यानि कि आप application का use ना करें data बंद कर सकते हैं आप दूसरी बात जब आप charge करें तो कोशिश करें कि normal charger से ये charge करें आप turbo charger से charge ना करें अगर आप turbo charger से charge करते हैं तो heating problem आती है तो अगर आपके पास time अधिक है आप night में अगर चार्ज करते हैं तो normal charger से इसको आप charge करें तो ये कुछ बातें थी हो सकता है आपके कुछ काम की हो तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कीजिए थेंक्यू फर वाचिंग